आज की इस वीडियो में अभ्यास सेट 5 में हम एनईपी 2020 को अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो टोटल 25 क्वेश्चन का ये सेट है जिसमें एनईपी 2020 की बात की गई है। तो इन 25 क्वेश्चन को जब आप देखेंगे, सॉल्व करेंगे तो आप एनईपी 2020 को और अच्छे से जान पाएंगे, समझ पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और हम वीडियो को शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि who was the chairman of the NEP 2020 drafting committee. की एनईपी 2020 की जो ड्राफ्टिंग कमेटी है, जो मसौदा समिति है, उसके अध्यक्ष कौन थे? प्रोफेसर कैलाश सिवन थे, प्रोफेसर यशपाल थे, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन थे या प्रोफेसर जी राजा गोपाल थे, कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, ठीक है, जो मसौदा समिति थे इसके चेयरमैन थे, इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को कब मंजूरी दी? 29 जनवरी 2020 को दी, 29 जुलाई 2020 को दी, 29 अगस्त को दी या 29 सितंबर को दी? तो कब दी? तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन बी, 29 जुलाई 2020 को आ, आ, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा है? एसडीजी गोल जो फोर है उसके बारे में पूछा गया जो शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, तो इसमें क्या पूछा है कि भारत ने सतत विकास के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए 2030 एजेंडा के लक्ष्य फोर, लक्ष्य फोर मतलब एसडीजी फोर को कब अपनाया? ठीक है, तो इसको कब अपनाया? 2015 में, 20 में, 30 में, 25 में। तो देखिए 30 और 25 तो अभी आया नहीं है। ठीक है, तो ए और बी में से एक ऑप्शन हो सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए, 2015 में इसको अपनाया गया। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब फोर में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 का लक्ष्य कब तक स्कूली शिक्षा में 100% सकल नामांकन अनुपात हासिल करना है? कि NEP 2020 aims to achieve a 100% gross enrolment ratio in school education by, ठीक है, कब तक? ऑप्शन क्या है? 25, 20, 2030, 2035 या 2040। तो कब तक कि स्कूल में जितने भी बच्चे हैं सभी बच्चों को स्कूल तक लाना, जो एनरोलमेंट रे, रेट है उसको 100% करना, तो क्या इसका राइट आंसर है? ठीक है, 25 है, 30 है, 35 है या 40 है, राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है? 2030। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 में निम्नलिखित के विकास पर विशेष जोर दिया है। किसके विकास पर विशेष जोर दिया है? ठीक है, best infrastructure in the world, कि दुनिया में अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस बुनियाद जो बुनियादी जो ढांचा है उसको सबसे बेहतर बनाना, या B provision to give hundred percent employment, कि हंड्रेड प्रतिशत जो रोजगार है उसको देने का प्रावधान, या सी की बात करते हैं तो provision to give free education, मुफ्त शिक्षा, निःशुल्क शिक्षा देने का प्रावधान, या option number D creative potential of each individual, की प्रत्येक व्यक्ति की जो रचनात्मक क्षमता है ना उसका विकास करना। तो एनईपी 2020 में इस पर, इनमें से किस पर विशेष जोर दिया गया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? Creative potential of each individual, के प्रत्येक व्यक्ति की रचनात्मक क्षमता के विकास पर ज्यादा जोर दिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब सिक्स में क्या पूछा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के लिए मार्गदर्शक प्रकाश क्या है? What is the guiding light for the national education policy 2020? ठीक है, प्राचीन और आधुनिक भारत के समृद्ध संसाधन है, भारतीय शास्त्रीय संगीत और कला की समृद्ध विरासत है, या प्राचीन और शाश्वत भारतीय ज्ञान की समृद्ध विरासत है, या भारतीय सूफी परंपरा की समृद्ध विरासत है। तो देखिए आजकल जब हम एनईपी 2020 की बात करें ना, तो इसमें बार-बार फोकस किया जा रहा है कि जो भारतीय ज्ञान है उस पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है। ठीक है, कि हमारे जो पुरानी अपनी जो लिटरेचर है, जो वेद हैं, ठीक है, जो हमारी समृद्ध साहित्यिक जो संसाधन है, ठीक है, जो शैक्षिक संसाधन है, उन उन संसाधनों का विकास करना और पहले की तरह भारत को फिर से विश्व गुरु बनाना। ठीक है, तो इसमें अगर हम देख रहे हैं तो इंडियन नॉलेज पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, भारतीय जो ज्ञान है, समृद्ध ज्ञान है, ठीक है, उस पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी। ठीक है, प्राचीन और शाश्वत भारतीय ज्ञान की समृद्ध विरासत, rich heritage and ancient and eternal Indian knowledge. ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो सेवन में क्या पूछा है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत विद्यालय शिक्षा की संरचना को कितने चरणों में बांटा गया? देखिए 1986 की जो एजुकेशन पॉलिसी थी ना, तो उसमें जो एजुकेशन का जो स्ट्रक्चर था वो था ten plus two plus three. ठीक है, तो इसमें से भी देखें तो विद्यालय संरचना को दो भागों में बांटा था, टेन प्लस टू। लेकिन जब एनईपी 2020 आई तो इसमें जो स्कूल का एजुकेशन स्ट्रक्चर है इसको कितने भागों में बांटा गया है? थ्री फोर फाइव सिक्स। तो राइट आंसर क्या है इसका? फोर। अब क्वेश्चन आपके सामने आ रहा होगा ना कि फोर कौन कौन सा है, तो इसको भी हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार नई शैक्षणिक और पाठ्यचर्या संरचना क्या है? पहले तो टेन प्लस टू थी ना, अब एनईपी 2020 को जब 1986 की जगह रिप्लेस कर दिया गया है तो अब नई शिक्षा रचना क्या है स्कूल लेवल पे, ठीक है। Option A three plus four plus four plus five या B five plus three plus three plus four या C four plus three plus three plus five या D five plus four plus three plus three. तो राइट आंसर क्या है, ठीक है, आज का सुनने में आता है ना option B five plus three plus three plus four. तो स्टार्टिंग का फाइव फाउंडेशनल स्टेज, ठीक है, थ्री टू एट ईयर का। फिर थ्री ईयर की बात करते हैं तो प्रिपरेटरी स्टेज, इसमें क्लास कौन सी आती है, three four five, eight to eleven year. फिर आता है थ्री, ठीक है, मिडिल स्टेज, क्लास इसमें आती है six seven eight, eleven to fourteen. और इसके बाद secondary stage nine tenth eleven twelfth, nine to twelfth class, तो उसका एज ग्रुप होता है फोर्टीन टू एटीन, ठीक है। तो इस तरह से स्कूल एजुकेशन को चार भागों में बांटा गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 के अनुसार स्कूली शिक्षा में किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है, ठीक है। अब आयु वर्ग का मतलब है कि जब बच्चा स्कूल में एडमिशन लेगा और जब अपनी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट करेगा तो इस आयु, किस आयु वर्ग में शामिल किया गया है, six to fourteen, five to seventeen, three to eighteen या डी सिक्स से लेकर सेवनटीन का एज ग्रुप है। तो कौन सा एज ग्रुप है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, option C three to eighteen. जब बच्चा तीन साल का होगा तो प्री स्कूल में आंगनबाड़ी या बाल वाटिका में एडमिशन लेगा और जब अट्ठारह साल का होगा तो वो अपनी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट करके निकलेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन, अब टेन में क्या पूछा है, एनईपी 2020 के अनुसार फाउंडेशनल चरण में किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है, which age, uh, age group is included in the foundational stage as per NEP 2020, ठीक है। फाउंडेशनल स्टेज मतलब स्टार्टिंग के जो फाइव ईयर हैं, ठीक है। तो कौन सा एज ग्रुप इसमें आएगा, zero to three, three to five, three to eight या एट टू इलेवन। तो देखिए जब हम फाउंडेशनल स्टेज की बात कर रहे हैं ना तो इसमें कौन सा एज ग्रुप आएगा, थ्री टू एट, ठीक है। थ्री मतलब बच्चा जब प्री स्कूल में एडमिशन लेगा और एट मतलब जब अपनी सेकेंड क्लास कंप्लीट करेगा, तो फाउंडेशनल स्टेज में थ्री टू तीन से लेकर आठ साल का एज ग्रुप आता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 के अनुसार बाल वाटिका, आंगनवाड़ी या प्री स्कूल में किस आयु वर्ग के बच्चों को शामिल किया गया। तो बाल वाटिका की बात करते हैं ना, बाल वाटिका, आंगनवाड़ी या प्री स्कूल, ये भी फाउंडेशनल स्टेज का ही एक पार्ट है, एक हिस्सा है, पहला वाला हिस्सा, ठीक है। तो इसमें कौन सा एज ग्रुप आएगा, तो zero to three, three to six, three to five, six to eight. तो राइट आंसर क्या है, थ्री से लेकर सिक्स तक, ठीक है, जिसमें बच्चा तीन साल में आंगनवाड़ी, बाल वाटिका या प्री स्कूल में पढ़ेगा, उसके बाद बाकी के दो साल फर्स्ट और सेकंड क्लास में। तो इसमें जब आंगनवाड़ी, बाल वाटिका, प्री स्कूल की बात की जा रही है तो थ्री टू सिक्स, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो ट्वेल्व में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 के अनुसार प्रारंभिक चरण में किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है? प्रारंभिक चरण प्रिपरेटरी स्टेज मतलब क्लास थ्री फोर फाइव, तो अब इसमें एज ग्रुप क्या होगा? Five to eight, six to fourteen, four to eight या एट टू इलेवन। तो इसका राइट आंसर क्या है? Age group eight to eleven, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 के अनुसार मध्य चरण में किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है? Which age group is included in the middle stage, ठीक है। तो मिडिल स्टेज का मतलब क्या है? आ, क्लास सिक्स, सेवन्थ और एट। तो इसमें एज ग्रुप क्या होगा? थ्री टू एट होगा, एट टू इलेवन होगा, इलेवन टू फोर्टीन होगा या फोर्टीन टू एटीन होगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? मिडिल स्टेज की जब हम बात करते हैं तो इलेवन टू फोर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अब इसमें सेकेंडरी स्टेज के बारे में पूछा गया है, ठीक है, कि सेकेंडरी स्टेज का एज ग्रुप क्या होगा, ठीक है। तो सेकेंडरी स्टेज ऑप्शन क्या है? Fourteen to eighteen, eleven to eighteen, thirteen to seventeen या टेन टू सिक्सटीन। तो यहाँ पे राइट आंसर जब सेकेंडरी स्टेज की बात करते हैं, क्लास नाइन से ट्वेल्थ की बात करते हैं, तो ए फोर्टीन टू एटीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अब फिफ्टीन में क्या पूछा गया है कि एनईपी 2020 के अनुसार किस चरण में बच्चों को परीक्षा, गृह कार्य और बैग के बोझ से दूर रखा जाएगा? तो किस चरण में रखा जाएगा? तो जाहिर सी बात है आ, स्टार्टिंग का जो चरण है उसमें रखा जाएगा। तो मतलब क्या है, फाउंडेशनल स्टेज, जो बच्चे का तीन साल से लेकर आठ साल का जो एक एज ग्रुप है ना, तो इसमें बच्चों को परीक्षा, होमवर्क और जो बैग का बोझ है उससे दूर रखा जाएगा, ठीक है। ये एनईपी 2020 कहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन में क्या पूछा गया है कि एनईपी 2020 के अनुसार किस चरण में औपचारिक शिक्षा की शुरुआत हो जाएगी और बच्चों को पुस्तकों से परिचित करवाया जाएगा। तो जब फाउंडेशनल स्टेज में बच्चों को बैग, पुस्तकों, परीक्षाओं से दूर रखा जाएगा तो फाउंडेशनल स्टेज तो हो ही नहीं सकता। तो बच्चों की औपचारिक शिक्षा की जो शुरुआत है किस स्टेज पे होगी? होगी प्रिपरेटरी स्टेज, मतलब जब बच्चा क्लास थ्री में जाएगा, थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो प्रिपरेटरी स्टेज में बच्चों की औपचारिक जो एजुकेशन है, फॉर्मल एजुकेशन है, उसकी शुरुआत हो जाएगी। सेवनटीन में क्या पूछा गया है, एनईपी 2020 के अनुसार किस चरण में एक बहुविषयक अध्ययन शामिल है? बहुविषयक का मतलब है कि काफी सारे सब्जेक्ट आपके पास ऑप्शन होगा, आपको जो अच्छा लगेगा आप उसको चूज करेंगे, ठीक है। Foundational stage, secondary stage, middle stage या प्रिपरेटरी स्टेज, ठीक है। तो देखिए अभी तक हम देखते हैं ना कि जब आप टेंथ क्लास पास करते हैं तो फिर आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं, कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस। आर्ट्स लेना है तो आर्ट्स के सब्जेक्ट लेने पड़ेंगे, साइंस में साइंस के सब्जेक्ट, कॉमर्स में कॉमर्स के सब्जेक्ट। लेकिन एनईपी 2020 में अब मल्टी डिसिप्लिनरी की बात की गई है, ठीक है, जहाँ पर आप अपनी मर्जी से कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी कॉम्बिनेशन चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यही बहुविषयक जो दृष्टिकोण है ये किस स्टेज पर, ठीक है, किस चरण में इसको शामिल किया गया है, तो क्या है राइट आंसर? Secondary stage. तो देखिए पहले की अगर हम बात करें तो सेकेंडरी का मतलब होता था नाइन टू टेंथ, लेकिन और इलेवन ट्वेल्थ सीनियर सेकेंडरी, लेकिन एनईपी 2020 में इसको एक ही स्टेज बना दिया गया, सेकेंडरी स्टेज, सीनियर सेकेंडरी हटा दिया गया, तो अब नाइन से लेकर ट्वेल्थ क्लास सब सेकेंडरी स्टेज में ही आता है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18। तो 18 में क्या पूछा गया है कि एनईपी 2020 के अनुसार किस चरण में बच्चों को कंप्यूटर कोडिंग सिखाई जाएगी? फाउंडेशनल स्टेज में, सेकेंडरी स्टेज में, मिडिल स्टेज में या प्रिपरेटरी स्टेज में? तो राइट आंसर क्या है? मिडिल स्टेज में बच्चों को कंप्यूटर कोडिंग सिखाई जाएगी, मतलब क्लास सिक्स से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि मिडिल स्टेज का मतलब है class six, seven, eight. Question number 19 में क्या पूछा है? अब इसमें क्या पूछा है कि छह वर्ष की आयु, जब बच्चा छह साल का होता है तब तक उसके दिमाग का कितने प्रतिशत विकास हो चुका होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है? 85, 95, 75 या 65। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए 85%, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, 20 में क्या पूछा है? तो देखिए इसमें ये पूछा है कि हम फाउंडेशनल स्टेज की बात करते हैं, ठीक है, ECC early childhood care and education, ठीक है। तो स्टार्टिंग का जो ये फाउंडेशनल स्टेज है, अब इसमें बच्चों के लिए, बच्चों को क्या पढ़ाया जाए, किस तरह की एक्टिविटी कराई जाए, किस तरह से सिखाया जाए, तो इसका जो करिकुलम बनाने का जो काम है, ठीक है, पेडागोजिकल, पेडागोजिकल जो फ्रेमवर्क है वो कौन बनाएगा, कौन सी संस्था बनाएगी, इस जिम्मेदारी किसको दी गई, S C R T, N C R T, S C D G C या एन टी एस सी। तो राइट आंसर इसका क्या है? एन सी आर टी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 21, 21 में क्या पूछा है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर, ठीक है, ministry of human resource development. तो देखिए एनईपी 2020 में सिफारिश दी गई थी, क्योंकि पहले क्या होता था, एमएचआरडी इसको हम कहते थे, ministry of human resource development, तो पहले शिक्षा इसके अंतर्गत आती थी, ठीक है, केंद्रीय स्तर की अगर हम बात कर रहे हैं। लेकिन एनईपी 2020 में ministry of human resource development MHRD का नाम बदलकर क्या रखने की सिफारिश की गई, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट या ministry of human rights, ministry of higher education या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। तो राइट आंसर क्या होगा? D, ministry of education. Ministry of human resource development का नाम बदलकर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन रखने की बात की गई एनईपी 2020 में। Question number 22, vocational education will start from, कि एनईपी ट्वेंटी, ट्वेंटी क्या कहता है कि व्यावसायिक शिक्षा कब से शुरू की जाए, क्लास 5 से, क्लास 6 से, क्लास 8 से या क्लास 11 से। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? क्लास 6 से वोकेशनल एजुकेशन स्टार्ट करने की बात की गई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23, 23 में क्या पूछा है कि एनईपी 2020 किन चार स्तंभों पर आधारित है, वो on which four pillars is NEP 2020 based, कौन से चार स्तंभ हैं?
Option A access equity equality and accountability, B development equity cleanliness and honesty, C justice development education and quality, या D development equity cleanliness and accountability. तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो होगा option A access equity quality and accountability. ये फोर पिलर्स की बात की गई, इन फोर पिलर्स पर एनईपी 2020 जो है आधारित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24, अब इसमें क्या पूछा है, तो देखिए इस क्वेश्चन को आप समझ सकते हैं कि ये बात सामने आई कि जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट करते हैं ना, तो उनमें से केवल 26.3% बच्चे ही हायर एजुकेशन की तरफ जाते हैं। हायर एजुकेशन मतलब कॉलेज एजुकेशन की तरफ जाते हैं। ठीक है, बाकी के जो बच्चे हैं वो कॉलेज तक नहीं पहुंच पाते, अपनी हायर एजुकेशन तक नहीं पहुंच पाते। तो एनईपी 2020 में ये लक्ष्य निर्धारित किया गया कि आगे चलकर इस ईयर तक जो ये टू ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री है इसको हम बढ़ाकर 50% हमारा करने का एक टारगेट है, ताकि जितने भी बच्चे अपनी स्कूल एजुकेशन कंप्लीट करें कम से कम 50% बच्चे जो हैं अपनी हायर एजुकेशन तक पहुंचे। तो ये टारगेट कब तक का रखा गया? ठीक है, 2025 तक का रखा गया, 2030 का रखा गया, 2035 का रखा गया या 2040 का रखा गया, कब तक का ये टारगेट रखा गया? ठीक है, तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन सी 2035 तक, ये 26.3% से 50% करना। ठीक है, एक लक्ष्य रखा गया। आगे लास्ट क्वेश्चन क्या है, what is the full form of Meru? Meru का पूरा नाम क्या है? Multi disciplinary education and research university, multi disciplinary education and research undertaking, multi stage education and research university या multilingual education and research universities. तो इसका पूरा नाम क्या है? Option A multi disciplinary education and research university. तो देखिए एनईपी 2020 में multi disciplinary education and research इस तरह की यूनिवर्सिटी ओपन करने की बात की गई है। ठीक है, तो ये 25 क्वेश्चन जिस, जिनके थ्रू हमने एनईपी 2020 को अच्छे से जाना समझा, तो आप सब अपनी तैयारी को अच्छे से रखिए ताकि आपके एग्जाम अच्छे से जा सके। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।